चलो आज आपसे शर्त लगा के कहती हूँ कि एक बार जो आपने ये गर्मा गर्म नाश्ता मेरे तरीके से बनाकर खा लिया तो हर दूसरे दिन बनाना पड़ेगा, क्योंकि आपके घर के सभी चटोरों को इसका स्वाद इतना भाएगा कि वो बस यही आपसे बनाने की जिद करेंगे। क्योंकि एक सिंपल साधारण से नाश्ते को हम एक ऐसा नया स्वाद देंगे कि खाने वाले बस खाते ही रह जाएंगे। सुबह उठते ही एक नहीं दो नहीं ढेर सारे काम करने पड़ते हैं। ऐसे में पूरे परिवार के लिए एक ही बर्तन में आप ये नाश्ता पंद्रह मिनट में ही बनाकर तैयार कर लेंगे। अब Upma तो आपने कई बार खाया होगा, लेकिन इतना चटपटा Upma कभी नहीं खाया होगा। तो चलिए बिना देर किए जल्दी से हम इसे बनाना शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, ईट Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में एक टीस्पून देसी घी को गर्म करेंगे। इसमें हम डालेंगे एक कप सूजी। Upma बनाने के लिए हमें मोटी सूजी का इस्तेमाल करना है, तो सूजी को रवा भी कहा जाता है और इंग्लिश में इसे Semolina कहते हैं। अब जो Upma है वो एकदम खिला खिला बने, सॉफ्ट बने, उसके लिए ज़रूरी है कि पहले हम सूजी की अच्छे से भुनाई करें, ताकि एक तो इसमें अच्छा रोस्टेड टेस्ट भी आ जाएगा, जिससे Upma भी Tasty बनेगा, साथ ही इसका जो एक एक दाना है वो भी अच्छे से फूल जाएगा। तो ये सूजी हम घी में डाल देंगे, अच्छे से इसे मिलाएंगे और धीमी आंच पर इसकी भुनाई करेंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि सूजी के जो दाने हैं वो थोड़े से वाइट होने लगेंगे, फूलने लगेंगे। हमें इसका कलर चेंज करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पर ये कर सकते हैं कि अगर Upma आपके घर वालों को भा जाए और आपको बार-बार इसको बनाना पड़े तो ये जो सूजी भुनने का टाइम है ये आप हर बार बचा सकते हैं। बस एक बार सूजी को घी में आप भूनकर ठंडा करके भरकर स्टोर करके रख लीजिए। आप आराम से अगली बार जब भी Upma बनाएंगे तो भुनी हुई सूजी के साथ आपको फटाफट से ये बनाने में आ जाएगा। अब सूजी को हम एक थाली में निकाल लेंगे और इसको साइड में रख लेंगे। फिर से कढ़ाई में हम तीन टेबलस्पून देसी घी डालेंगे। मैं यहाँ पर Upma देसी घी में बना रही हूँ, लेकिन अगर आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं और चाहें तो बटर से भी आप इसको बना सकते हैं। अब घी में हम क्या करेंगे कि सबसे पहले जो मूंगफली होती है उसको फ्राई करेंगे। तो ये मैंने आधा कप से थोड़ी कम मूंगफली के दाने लिए हैं, इनको हम घी में फ्राई कर लेंगे। इसी के साथ साथ आप देखिए मैंने यहाँ पर काजू को बीच में से अलग करके लिया है, तो ये दस से बारह काजू हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पर Upma में मूंगफली, काजू अपना बहुत ही Tasty स्वाद लेकर आते हैं, तो आप अपनी पसंद से इनको इसमें डाल सकते हैं। इन दोनों को ही बस हम हल्का सा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे और फिर इनको घी में से निकाल करके रख लेंगे। अब कढ़ाई में जो घी बचा हुआ है इसी का हमें इस्तेमाल करना है और इसमें हम सबसे पहले डालेंगे एक टीस्पून राई और पहले अच्छे से हमें इसे चटकने देना है, जिससे कि ये कड़वे नहीं लगेंगे और अच्छा सा इसका फ्लेवर इसमें आ जाएगा। जब राई फूटने लगे फिर हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून कच्ची चना की दाल और इसी के साथ साथ आप देखिए मैंने जो सफ़ेद वाली उड़द दाल होती है वो भी ली है, तो एक टीस्पून ये भी डाल देंगे। इनको हम थोड़ा सा इसमें फ्राई कर लेंगे।
इन दालों को फ्राई करने का जो टेस्ट है वो इसमें काफ़ी अच्छे से आता है, तो ये आप इसमें ज़रूर से डालें। साथ ही एक टीस्पून इसमें जीरा डाल देंगे। फिर इसके बाद यहाँ पर एक प्याज हम इसमें कट करके डाल देंगे और इसी के साथ साथ एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डालेंगे। अब इसमें हमें इनको ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो बस प्याज को थोड़ा सा इसमें भून लेंगे और फिर इसके बाद ये एक टीस्पून क्रश किया हुआ अदरक डाल देंगे और इसे भी मिलाकर अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें जो जो सब्जियां आपको खानी हो वो सब आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जितनी सारी सब्जियां जाएगी उतना ही ज़्यादा स्वाद निकल कर आएगा और हेल्दी रहेगा। मैंने यहाँ पर एक गाजर को छोटे टुकड़ों में कट करके लिया है, ये डाल दिया है और ये मैंने आधा कप मटर के दाने लिए हैं। ये कच्चा मटर है तो ये मैं अभी डाल रही हूँ और इसको पका रही हूँ इसके साथ साथ। तो यहाँ पर गाजर मटर मैंने डाले हैं, आप चाहें तो आलू, गोभी, बीन्स जो भी सब्जी आपको खानी हो वो इसमें ऐड कर सकते हैं। इनको दो मिनट तक हम फ्राई कर लेंगे और फिर उसके बाद क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ तक तो Upma ऐसे ही बनाया जाता है, बस इसके बाद पानी डाल दो, सूजी डाल दो और Upma तैयार। लेकिन क्योंकि हमें खास स्वाद वाला Upma बनाना है तो अब क्या करेंगे कि इसमें हम डालेंगे दो पिसे हुए टमाटर। तो ये टमाटरों को हमें बस मिक्सी में पीस कर लेना है और इसमें डालकर अच्छे से इसे मिला लेना है। फिर इसमें हम थोड़े से मसाले भी डालेंगे जिससे कि Upma काफ़ी ज़्यादा Tasty लगेगा। तो ये मैंने एक टीस्पून धनिया का पाउडर डाल दिया है, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अब इसके बाद बारी आई उस स्वाद को लाने की जो आपको इसे बार-बार बनाने पर मजबूर कर देगा। तो हम क्या करेंगे कि इस Upma को paavbhaji के स्वाद में बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए हम इसमें दो से तीन टीस्पून paavbhaji masala डाल देंगे। तो ये हमारे एकदम सिंपल साधारण Upma को एकदम चटपटा बनाने के लिए ये मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। तो अब बस हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो पानी डालते टाइम इस बात का ध्यान रखें कि जिस कप से हमने सूजी ली है उस कप से सूजी के तीन गुना हमें पानी ऐड करना है। तो तीन कप भर के हम इसमें पानी डाल देंगे। इसी के साथ साथ नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। एक टीस्पून मैंने नमक डाल दिया है, अच्छे से इसे मिला लेंगे और ढक्कन लगाकर तेज़ आंच करके इसका एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। अगर आपने पहले से ही सूजी को भून कर रखा है तो सुबह सुबह फटाफट से 10 मिनट में ही आपका ये मसालेदार paavbhaji के स्वाद वाला Upma बनकर के तैयार हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं पानी अच्छे से उबलने लगा है। तो अब हम गैस की आंच को स्लो पर कर देंगे और जो सूजी हमने भून कर रखी है वो हम इसमें थोड़ी-थोड़ी करके डालेंगे और चम्मच इसमें लगातार चलाते रहेंगे। अगर ऐसे ही सारी सूजी डाल देंगे तो फिर इसमें गुठलियाँ बन जाएगी, जो कि हमें बिल्कुल नहीं चाहिए। तो आप देखिए इस तरह से इसमें चम्मच चलाते जाना है और थोड़ी-थोड़ी सूजी डालते जाना है।
सारी सूजी डालते ही आप देखेंगे कि Upma गाढ़ा होने लगेगा। तो अच्छे से इसको मैंने मिला लिया है। अब धीमी आंच करेंगे और इसको हम ढक्कन लगाकर पकाएंगे ताकि जो Upma है वो अच्छे से पानी को, फ्लेवर्स को अब्जॉर्ब कर लेगा और एकदम खिला खिला और सॉफ्ट बन करके तैयार होगा। तो दो से तीन मिनट हम इसे ढक्कन लगाकर पकाएंगे और बीच-बीच में इसे चलाकर चेक करते रहेंगे। और अब आप देखिए एकदम परफेक्ट सॉफ्ट खिला हुआ Upma हमारा बनकर के तैयार है, जो कि देखते ही एकदम चटपटा लग रहा है। अब क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा और चटपटापन लाने के लिए और paavbhaji के टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए हम डालेंगे इसमें एक नींबू का रस। इसके बाद हमने ये जो मूंगफली और काजू फ्राई किए हैं वो भी डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर इनको अच्छे से Upma के साथ मिला लेंगे। इसे पकाने में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो अब इसे मिलाने के बाद गैस की आंच को हम बंद करेंगे और ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे, जिससे कि सूजी का एक एक दाना और अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। और अब आप देखिए ये हमारा गर्मा गर्म एकदम सॉफ्ट फ्लफी paavbhaji के स्वाद वाला Upma बनकर के तैयार है। तो अब इसे जल्दी से हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो सुबह सुबह नाश्ते में या टिफ़िन के लिए आप इस तरह से Upma बनाकर देखिएगा, आपको हर दूसरे दिन इसे बनाना पड़ेगा। Upma को सर्व करने के दो तरीके होते हैं। एक तो इसे आप ऐसे ही खा सकते हैं या फिर बाउल में इसे डालकर सेट करके इस तरह से निकाल कर सर्व कर सकते हैं। गर्मा गर्म इसे खाने का मज़ा ही आ जाएगा और ऊपर से थोड़ा सा घी और डाल दो और फिर बस मज़े से इसे खाओ। यहाँ आप देख सकते हैं Upma एकदम दानेदार बना है, खिला खिला बना है, सॉफ्ट बना है और आप देख ही पा रहे हैं कि काफ़ी अच्छा ये लग रहा है। तो बिना देर किए आप भी जल्दी से इसे बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए और हर दूसरे दिन इसे बनाकर अपना काम आसान बनाइए। फिर उसके बाद अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, सभी के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल ईट Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी ही रेसिपीज़ देखने को मिलती रहे। और नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्दी मिलते हैं। Till then enjoy this pav bhaji के स्वाद वाला upma and thanks for watching Eat Yammiecious.